Hi friends, मेरा नाम मयंक और आप सभी का फिर से एक नए video में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स यार, ये है एक नॉर्मल balloon जो कि किसी के बर्थडे पार्टी में टंगता है। मेनली किसी के नहीं, मोस्टली बर्थडे पार्टी में हम लोग इसी को मुंह से फुलाकर या फिर पंप कर कर इसे टांग देते हैं। लेकिन यार आज का video काफ़ी ज़्यादा यूनिक होने वाला है और काफ़ी ज़्यादा हट के होने वाला है, क्योंकि आज के इस video में हम लोग एक flying balloon बनाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसा balloon जो कि फ्लाई करेगा, मतलब जो हवा में उड़ता है। बेसिकली अगर साइंटिफिक देखा जाए तो बहुत लोग बोलेंगे यहाँ पे तो हीलियम का प्रयोग होगा, तो जी नहीं दोस्तों, यहाँ पे मैं बिल्कुल भी हीलियम का प्रयोग नहीं होगा। ये घर के सारे मटेरियल से बन जाता है, बहुत ही आसान है, हल्का सा साइंस का यहाँ प्रयोग हुआ हुआ है। तो video को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखते रहना। तो यार यहाँ पर मैं ल्यूक वार्म वाटर यानी सुसुम पानी मैं ले लिया हूँ, थोड़ा सा, ज़्यादा भी आपको गर्म नहीं करना है, या फिर आप चाहे तो नॉर्मल पानी भी ले सकते हो। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़रूरी ग्लास बॉटल, यहाँ पे मैं कांच का लिया हूँ, आपको प्लास्टिक और स्टील का बिल्कुल मत लेना, क्योंकि भाई वो रिएक्ट कर जाएगा। अगर भाई आप प्लास्टिक का ले लोगे तो ज़्यादा दिक्कत तो नहीं है, लेकिन भाई अगर देखा जाए तो यार बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट कर देगा। आप ले सकते हैं, लेकिन जो होता है ना आउटकम अच्छी तरीके से नहीं मिल पाएगा, और जो है ना आपका जो प्लास्टिक का बॉटल है वो गल जाएगा। तो भाई पूरा तो आपको मनपसंद रिजल्ट नहीं मिल पाएगा, इसलिए भाई मैं ग्लास ही बॉटल यूज़ कर रहा हूँ, आप भी ग्लास का यूज़ करो, और कोई स्टील स्टील नहीं चलेगा, सिर्फ ग्लास चलेगा, क्योंकि ग्लास ज़्यादा से रिएक्ट नहीं करता है। इसलिए भाई साइंस एक्सपेरिमेंट लैब में ज़्यादा ग्लास ही यूज़ होता है। अब यहाँ पे भाई सबसे ज़रूरी मैंने यहाँ पे एल्युमिनियम फॉयल ले लिया, जो कि आपके घर में ज़रूर से होगा। तो भाई इस एल्युमिनियम फॉयल को मैं कुछ इस तरीके से फाड़ करके इसको रोल बना दूंगा। खाने वाला चिकन रोल नहीं फ्रेंड्स, सॉरी। यहाँ पर मैं इस प्रकार से आप देख सकते हैं रोल में बना दिया हूँ, जो कि अब बहुत अच्छी तरीके से हो गया है। और ऐसे ही मुझे कम से कम तीन चार का ज़रूरत होगा, और जो जितना क्वांटिटी का मैं पानी लिया उतना क्वांटिटी का भी आपको लेना है। तो भाई यार ये video जो होने वाला है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो पता नहीं मुझे ऐसे क्यों लग रहा है अभी तक आप लोगों ने इस video को लाइक नहीं किया, तो यार फटाफट से लाइक का बटन दबा दो भाई। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं एक एक करके सारे एल्युमिनियम फॉयल के रोल को इसमें डाल दूंगा, ठीक है, बहुत सही बात है। और अब सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ फ्रेंड्स जो आपको चाहिए वह है एक ड्रेन क्लीनर। ये फ्रेंड्स बीस से पच्चीस रुपये का आराम से मिल जाएगा जनरल स्टोरेज पे, जनरल स्टोर पे आपको आराम से इसे मिल जाएगा। तो इसको आपको उठा लेना है, उठा लेना है मतलब चोरी नहीं करना है, आपको इसे ख़रीद लेना है। और यहाँ पे आपको कुछ बैलून्स का ज़रूरत होगा, तो मैं अपने मनपसंद जैसा मन वैसा balloon मैं ले ले रहा हूँ। अब भाई सबसे ज़रूरी काम, आपको इसको इस प्रकार से कट कर देना है और इसमें से आपको थोड़ा सा ड्रेन क्लीनर, वैसे कि जो फ्रेंड ड्रेन क्लीनर होता है वो सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है। अब यहाँ पे आपको बहुत अच्छी तरीके से हो जाएगा sodium hydroxide plus aluminium in presence of H two O. तो भाई बहुत ही मज़ेदार रिएक्शन होने वाला है। सो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे इस balloon में इस ड्रेन क्लीनर को मैं डाल दिया हूँ। आप चाहें तो भाई जितना मैं डाल रहा हूँ उतना ही डालो, क्योंकि भाई ज़्यादा डाल दोगे ना तो बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाएगा और ये जो balloon है balloon पिघल जाएगा। इसलिए भाई ज़्यादा भी नहीं डालना है, कम भी नहीं डालना है। कम डालोगे तो भाई रिएक्शन नहीं होगा। तो आप देख सकते हो जितना मैं डाला उतना ही आपको डालना है। अब मैं इसको इसके ऊपर लगा दूंगा और इस तरीके से आप देख सकते हैं मैं इसे गिरा दिया हूँ। अब भाई आपको यहाँ पे दो मिनट रुकना होगा, दो या एक मिनट भी रुकोगे ना बहुत है। तो आप देख सकते हैं एल्युमिनियम और ये सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी ड्रेन क्लीनर अच्छी तरीके से फ्रेंड्स रिएक्ट करना शुरू कर दिया और आप देख सकते हैं पानी धीरे धीरे गर्म होने वाला है और इसके अंदर हवा भर रहा है। तो बहुत लोग बोलेंगे भाई हीलियम नहीं तो ये कौन सा हवा है? ये फ्रेंड्स बहुत ही सही हाइड्रोजन की गैस है फ्रेंड्स, हाइड्रोजन गैस। जी हाँ दोस्तों, अब बहुत लोग बोलेंगे हाइड्रोजन गैस कैसे, तो भाई जस्ट पेशेंस रखिए भाई, मैं आपको सब चीज़ प्रैक्टिकली आपके आँख के सामने लाइव करके दिखा दूंगा। तो भाई एंड में हम लोग का कंक्लूजन ये निकलता है, reaction of aluminium and sodium hydroxide in the water release hydrogen gas. मतलब वाटर में अगर हम लोग एल्युमिनियम प्लस सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि ड्रेन क्लीनर में अच्छी तरीके से मिल जाएगा, उसको अगर आप, आप डालें तो ये अच्छी तरीके से निकल जाएगा। इसका केमिकल इक्वेशन भी आप देख सकते हैं, बहुत सही है। इसमें से जो गैस रिलीज हो रहा है वो हाइड्रोजन गैस है। और ये फ्रेंड्स यार छूने में भी बहुत ही ज़्यादा गर्म हो रहा है। तो आप देख सकते हैं जो एल्युमिनियम फॉइल है उसको गला दिया, इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना भयानक है। और फाइनली हम लोग का जो आउटकम इतना सही निकला, ये हाइड्रोजन गैस, जी हाँ फ्रेंड्स इसके अंदर भरा हुआ है। सो कि आप देख सकते हैं कितना सही है। और भाई बहुत लोग बोलेंगे कि भाई ये ड्रेन क्लीनर हम लोग कहाँ से लाए, तो यार जो जनरल स्टोरेज होता है ना, सच बता रहा हूँ, उस वहाँ पे आप जाइएगा आसानी से आपको मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और हो सकता है मे बी आपके घर में भी हो तब तो भाई कोई बात ही नहीं। तो आप देख सकते हैं आप एक नॉर्मल balloon और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस, भाई आप देख सकते हैं कोई फेक video नहीं है। अभी मैं आपको पूरा अच्छे तरीके से और अलग-अलग एंगल से दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैंने एक धागा बांधा नहीं है, चिपका दिया है। ये तो मैं इसको ऐसे ही नॉट जैसा बांध दिया और ये आप धागा देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यार मैं यही बोलूँगा कि इस बात का ज़रूर ध्यान रहे कि ज़्यादा आप इस गिलास में टच मत होइए, क्योंकि भाई बहुत ही ज़्यादा ये हॉट होता है, आपका जो उंगली होता है वो भी जला देगा और प्लास्टिक तो लेना ही मत, पिघला देगा। सो इस balloon पे हम लोग ने Hacker M अपने चैनल का नाम लिख दिया और इसे भाई हमने उड़ा दिया है। तो भाई अब जहाँ भी गिरे जो होगा देखा जाएगा। तो इसे मैंने ऐसे ही कर दिया है। तो यार बहुत सारे video में बोलता हूँ इसे आप घर पे ट्राई मत करिए, लेकिन आप इसे कर सकते हैं। लेकिन, लेकिन भाई ये थोड़ा डेंजरस भी हो सकता है, इसलिए कोई बड़े के निगरानी में करना। तो यार आज के लिए इतना ही, जल्द मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और, और आपको किस टाइप का video देखना है ज़रूर कमेंट बताना।